हेलो बच्चों क्लास 12 में इंग्लिश में पोईट्री में नाइन्थ पोईम कंटीनिव है स्टॉपिंग वाइवोट्स अन आई स्नोई इवनिंग इसका मतलब है बच्चों की एक सुन्दर जंगल द्वारा रोका जाना एक सुन्दर शाम में बर्फ से भरी शाम में एक सुन्दर जंगल द्वारा किसी को रोका जाना तो इसके पोईट है रोबर्ट फ्रोज्ट जिसमें वो बता रहे हैं कि वो एक बार अपने प्यारे से घोड़े के साथ एक सुंदर बहुत ही सुंदर जंगल पार कर रहे थे कर रहे थे तभी में जंगल को देखका यतने मोहित हो गए कि यात्रा समाप्त करने का विचार लगे और सोचने लगे कि अपनी बच्चिय ही जिंदगी यहीं पर बिच्ची लाइव यहीं पर इंवेस्ट की यहीं पर बिताया जाए और वह आगे मरना मतलब यहीं पर ही मरना चाहते हैं वह आगे जाना नहीं चाहते इस बात से उनका जो घोड़ा है उनका छोटा सा गोड़ा प्यारा सा गोड़ा जो उनकी बात से सहमत नहीं और वो परिशान है क्योंकि बास वो पास की किसी अस्तवल के बिना रुखना नहीं चाहता, खुले में रुखना नहीं चाहता, पोएट की तरह तो वो अपने गले की घंटियां बजा कर इशारा देता है कि यहां रुखने का कोई और चित नहीं है कहीं आप कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं यहां रुखने का, तब कभी को ध्यान आता है कि हां मेरा कोड़ा ठीक कह रहा है और मुझे अपने सारे वादे पूरे करने मरने से पहले मैं यूहीं अभी नहीं मर सकता, ओके बच्चों तो कंटीनियू करते हैं किसके हैं यह सुंदर जंगल जिसे मैं शायद जानता हूं, सोचता हूं और जानता हूं, His house is in the village though, यह दपी इसका घर यहीं आसपास किसी गाउं में है, He will not see me stopping here, अगर मैं यहां रुख जाता हूं तो वो मुझे निश्चित रूप से नहीं देख पाएगा, To watch his woods fill up with the snow, क्योंकि उसका जंगल बर्फ से पूरी तरह से धका हुआ है, दिख नहीं पा रहा है यह घर, My little horse must think it quit, मेरा चोटा सा प्यारा सा घोड़ा बहुत बेचा है नहीं है सोचकर, to stop without a farmhouse near, क्योंकि वो पास के किसी farmhouse के बिना रुखना नहीं चाता है, वो farmhouse में ही र रुखना चाता है, अस्तवल में रुखना चाता है, between the wood and frozen lake, यह स्थान जमिवी जहील और जंगल के बीच इस्ते था, यह स्थान जमिवी जहील और जंगल के बीच इस्ते था, the darkest evening of the year, और वर्ष की सबसे गहरी शाम है, वर्ष की सबसे ज़्यादा गहरी शाम है, he gives his harness, bell or वो परिशान होकर अपने गले की घंटियां गले में लटकी घंटियों को बजा कर इशारा देता है और हिलाता है कि यहां रुखना कहीं कोई गलती तो नहीं है केवल और केवल दूर से तेज हवा के साफ करने की तेज हवा जैसे जाड़ू लगा जा रहे हैं अधिश्न के पत्तों में इस तरह की आवाज सुनाई दे रही है है नेक्स इसे मेटा तो इतना सुंदा द्रश होने के बाद वह जब उनगा खोडा उनने ऐसाज दिलाता तब उने बीस समझ में आता ही कि सायद मैं सच मुछ कोंई गलती कर रहा हूं लव्ली दीप ड़क प्रामिस टू कीप परंतु मुझे लोगों से किया वादा पूरा करना है माइल्स टू गो विफॉर आइसलीप मुझे मरने से पहले मीलो जाना है मुझे मरने से पहले मीलो जाना है मुझे मरने से पहले बहुत सारे अपने कर्तवे पूरे करने बहुत सारे वादे निवाने और मैं यूही इस तरह नहीं मर सकता ओके बच्चो मुझे आशा है कि आपको समझ आई होगी यह पोएम और अगर समझ आई है तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक कर दीजे अब शेयर कर दीजे अपने फ्रेंड्स को सेयर कर दीजे सब्सक्राइब कर दीजे और वीडियो को पूरा देखा कीजिया निश्चित रूप से आपको पॉईट्री जरूर समझ में आईगी और इसी तरह से कंटिनियू सपोर्ट कर दे लिए थैंक्यू सो मॉच थैंक्यू सो मच थैंक यू सो मच अगेन ओके बच्चों